Welcome to BPSC Maker. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बजट का इतिहास से संबंधित जो महत्वपूर्ण पॉइंट निकलकर सामने आते हैं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पर आपको डिटेल जानकारी देने वाला हूँ। हालांकि आपको ये ध्यान रखना है कि अभी कुछ दिन पहले, यानी कि एक से दो दिन पहले हमने जो Union Budget से संबंधित वीडियो चैनल पर अपलोड किया था, जिसका कह सकते हैं निचोड़ मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया था, समग्र विश्लेषण आपको दिया था, उस वीडियो में दो सेक्शन में मैंने आपको चीज़ें बतलाया था। पहला तो Union Budget 2022-23 से संबंधित जो महत्वपूर्ण फैक्ट थे वो बतलाया था, और बजट का इतिहास से संबंधित जितने भी प्रश्न बने थे वो भी मैंने आपको बतलाया था। हालांकि ये वीडियो दो सेक्शन में रहने के बावजूद दूसरा सेक्शन जो था इसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण वीडियो थोड़ी सी रुक सी गई थी, पूरा का पूरा पेज ब्लैंक हो गया था। इस वजह से यहाँ पर बजट का इतिहास वाला सेक्शन यानी कि दूसरा सेक्शन हम पुनः यहाँ पर अपलोड कर रहे हैं। आप इसे देखिए और यहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगा। रही बात इस सेक्शन के पीडीएफ फाइल की, या फिर कह सकते हैं दोनों पीडीएफ फाइल की, बजट का विश्लेषण और साथ साथ बजट का इतिहास, तो दोनों पीडीएफ फाइल को आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ साथ इस पीडीएफ फाइल को आप हमारे BPSC Maker App से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो budget 2022-23 जो भी हाल ही में पारित हुआ है, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं। इसके बारे में आपको शॉर्ट में थोड़ी सी जानकारी दे दूं, जो कि मैंने आपको पहले बतलाया था। बजट आखिर होता क्या है, बजट शब्द के बारे में हमने आपके साथ चर्चा किया था। आपको बताया था कि भारतीय संविधान में कहीं भी बजट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, तो इसके स्थान पर संविधान में जो लिखा गया ये आपको ध्यान रखना है। संविधान में इसके स्थान पर लिखा गया है फाइनेंशियल ईयर स्टेटमेंट, ये ध्यान रखिए। और साथ साथ यहाँ पे अगर हम बजट की बात करें, बजट आखिर होता क्या है, तो किसी भी सत्तारूढ़ सरकार के द्वारा किसी भी फाइनेंशियल ईयर में भारत की संचित निधि से लोकसभा में जो धन मांगा जाता है उसे ही बजट कहा जाता है। ये धन क्यों मांगा जाता है? सरकार विभिन्न क्षेत्रों में काम करना चाहती है, पैसे खर्च करना चाहती है, इसलिए मतलब कह सकते हैं भारत की संचित निधि से धन मांगा जाता है। और आपको ये ध्यान रखना, इसका जो प्रावधान है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद, अनुच्छेद 112 में दिया गया है। अब यहाँ पर बात आती है कि संचित निधि आखिर होता क्या है, ये भी आपके मन में सवाल उठ रहा होगा। हालांकि इसकी जानकारी मैंने आपको दिया है। तो जितने भी प्रकार के भारत में टैक्स है, सभी टैक्स और साथ साथ विदेशों से जो प्राप्त आय है, जिस मतलब कह सकते हैं जहां पर जमा होता है उसे ही कहते हैं भारत की संचित निधि। I hope कि आप इसको समझ चुके हैं। अब यहाँ पर हम चलते हैं, आज जो हमारा टॉपिक है ये है बजट का इतिहास। बजट के इतिहास के बारे में रिलेटेड फैक्ट हम लोग यहाँ पर एक एक करके देखेंगे। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहला पॉइंट है कि लोकसभा में बजट कब पेश किया जाता है। अमूमन देखा जाता है पिछले कई मतलब वर्षों से फरवरी के पहले सप्ताह में मतलब इसे पेश किया जाता है। और राइट आंसर होगा फरवरी के पहले सप्ताह में। दूसरा प्रश्न है कि लोकसभा में बजट कौन पेश करता है, तो वित्त मंत्री के द्वारा लोकसभा में बजट पेश किया जाता है। अगला है तीसरा प्रश्न, यह प्रश्न है कि भारत में पहली बार बजट कब पेश किया गया था, तो 7 अप्रैल 1860 को भारत में पहली बार बजट पेश किया गया था। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न पर नजर डालिए, प्रश्न लिखा गया लोकसभा में बजट कौन पेश करता है, तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन इस बार यानी कह सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए बजट पेश किया है। और आपको ये ध्यान रखना ये इनका चौथा बार बजट है, अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने चौथा बार बजट पेश किया। जबकि नरेंद्र मोदी के दृष्टिकोण से हम देखें तो नरेंद्र मोदी के कार्यकाल का ये 10वां बजट है, तो ये भी आपको यहाँ से ध्यान रखना, दोनों महत्वपूर्ण पॉइंट है। इनका ये चौथा है, जबकि अगर हम बात करें नरेंद्र मोदी का तो नरेंद्र मोदी का 10वां है।
हमारा अगला है चौथा प्रश्न। यह प्रश्न है कि भारत में पहली बार बजट किसने पेश किया था? तो स्कॉटिश अर्थशास्त्री जेम्स विल्सन के द्वारा 7 अप्रैल 1860 को इस बजट को पहली बार भारत के इतिहास में पेश किया गया था। राइट आंसर होगा स्कॉटिश अर्थशास्त्री जेम्स विल्सन। नेक्स्ट है कि स्वतंत्र भारत का पहला आम बजट कब पेश किया गया था? तो 26 नवंबर 1947 को स्वतंत्र भारत का पहला आम बजट पेश किया गया था। ध्यान रखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत का सबसे पहला बजट किसने पेश किया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को आर के शनमुग शनमुगम शेट्टी के द्वारा कह सकते हैं ये पेश किया गया था। राइट आंसर होगा आर के शनमुगम शेट्टी। अगला है सातवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि साल 1999 तक यानी कि आजादी के बावन साल बाद तक बजट किस समय पेश किया जाता था? तो शाम के पांच बजे बजट पेश किया जाता था आजादी के बावन साल बाद तक यानी कि उन्नीस सौ निन्यानवे तक। ये संबंधित जितने भी यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं बजट के इतिहास से प्रश्नों की, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके एक से दो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। हमारा अगला है आठवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि अब तक का सबसे लंबा बजट भाषण किसका है? राइट आंसर होगा निर्मला सीतारमन का, जो कि बजट सत्र 2020-21 के दौरान दिया गया था और यह भाषण दो घंटे बयालीस मिनट का था। आपको ध्यान रखना निर्मला सीतारमन इसका राइट आंसर होगा। बजट सत्र था 2020-21 और जो भाषण था यह था दो घंटे बयालीस मिनट लंबा। अगला है नौवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि बजट भाषण में सर्वाधिक शब्द कब थे? तो मनमोहन सिंह के उन्नीस सौ इक्यानवे में दिए गए बजट भाषण में कुल अठारह हजार छह सौ पचास शब्द थे। आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना, अगर हम बात करें बजट भाषण में सर्वाधिक शब्द की तो राइट आंसर होगा मनमोहन सिंह। लेकिन अगर हम बात करें सबसे लंबा बजट भाषण का मतलब समय के अनुसार, तो आपको ध्यान रखना निर्मला सीतारमन होगा। हमारा अगला है दसवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि सबसे छोटा भाषण कौन सा है? तो हीरू भाई मुरली जी भाई पटेल ने 1977 में 800 शब्दों वाला बजट भाषण जो दिया था, ये कह सकते हैं अब तक का भारतीय इतिहास का बजट भाषण का कह सकते हैं सबसे छोटा बजट भाषण है। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। हमारा अगला प्रश्न है ग्यारहवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि अब तक सर्वाधिक बार किसने आम बजट लोकसभा में पेश किया है? राइट आंसर होगा मोरारजी देसाई ने उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच दस बार इन्होंने अब मतलब कह सकते हैं बजट पेश किया है। तो राइट आंसर होगा मोरारजी देसाई। ये चीज यहाँ से ध्यान रखेगा। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें दूसरे स्थान की, तो दूसरे स्थान पर है पी चिदम्बरम। इन्होंने नौ बार लोकसभा में बजट पेश किया है। अगले पॉइंट पे है प्रणब मुखर्जी, कह सकते हैं आठ बार इन्होंने बजट पेश किया। और आगे है यशवंत सिन्हा, इन्होंने भी आठ बार बजट पेश किया है लोकसभा में। अगला है मनमोहन सिंह, मनमोहन सिंह ने छह बार बजट पेश किया। नेक्स्ट है निर्मला सीतारमन, जो कि अभी हाल ही में जो दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस तेईस में जो बजट पेश किया गया, इस बजट के साथ साथ इन्होंने कह सकते हैं चार बार बजट पेश किया है लोकसभा में। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना, यहाँ से आपके प्रश्न बनने की संभावना है। हमारा अगला प्रश्न है कि बजट भाषण के समय में परिवर्तन कब हुआ? तो वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में बजट भाषण के समय में परिवर्तन हुआ। पहले ये शाम के पाँच बजे होता था, फिर कह सकते हैं शाम में होता था, लेकिन अब उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद ये कह सकते हैं सुबह में होता है।
हमारा अगला है तेरहवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि किस वर्ष तक बजट सिर्फ अंग्रेजी में ही पारित किया गया। आपको ध्यान रखना है वर्ष 1955 तक बजट अंग्रेजी में पारित किया गया था। ये 1955 तक अंग्रेजी में क्यों पारित किया जाता था, इसके पीछे वजह शायद ये हो सकती है, ये अंग्रेज शासनकाल का ही शायद प्रभाव हुआ होगा कि जो कि बजट सिर्फ अंग्रेजी में ही मतलब कह सकते हैं पारित किया जाता था या फिर पेश किया जाता था। लेकिन आपको ये ध्यान रखना 1955 के बाद से जो बजट आना स्टार्ट हुआ ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में आने लगा। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि जो लोग बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो इस वाले पीडीएफ को आप लोग जरूर डाउनलोड कीजिए। इस पीडीएफ की अगर हम विशेषता की बात करें तो इसमें बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स को शामिल किया गया है और आपको ये ध्यान रखना इसमें 1 जनवरी 2021 से 31 दिसंबर 2021 तक के सारे बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स को शामिल किया गया है। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो 1000 से अधिक प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और सभी प्रश्नों का समग्र विश्लेषण किया गया है। और यह भी हिंदी भाषा में यह पीडीएफ उपलब्ध है। और यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है इस पीडीएफ में 169 पेज है जो कि आपके एग्जाम के लिए सफिशियंट है। बिहार में जितनी परीक्षाएं आयोजित होने वाले हैं इस पीडीएफ को अगर आप पढ़ते हैं तो बिहार करंट अफेयर्स को लेकर के आपको दोबारा कहीं से भी कोई भी मटेरियल पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। हमारे इस मटेरियल से बीपीएससी ऑडिटर बिहार एसआई एग्जाम में कई सारे प्रश्न आए हैं, जब आप इसे देखेंगे तो आपको सारी चीजें समझ में आएगा। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसे तैयार करने में बहुत मेहनत लगी है तो आप लोग भी इसका भरपूर लाभ उठाइए। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले पंद्रहवें प्रश्न पे। यह प्रश्न है कि निर्मला सीतारमन आम बजट पेश करने वाली कौन सी महिला बनी है? राइट आंसर होगा दूसरी महिला बनी है, जो कि वर्ष 2019 में इन्होंने बजट पेश की थी और इस प्रकार ये दूसरी महिला बनी थी जिन्होंने लोकसभा में आम बजट पेश किया। अब यहाँ पर आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि अगर निर्मला सीतारमन द्वितीय महिला है तो पहली महिला कौन है? आपको ध्यान रखना है कि आम बजट पेश करने वाली पहली महिला कौन है या फिर कौन थी, ये प्रश्न यहाँ पे अटका गया है। राइट आंसर होगा इंदिरा गांधी। इन्होंने 1970-71 के सत्र में वित्त मंत्री के तौर पर कह सकते हैं आम बजट पेश किया था और इस प्रकार भारत के इतिहास में पहली महिला बनी थी जिन्होंने लोकसभा में आम बजट पेश किया। आपको यहाँ से ये ध्यान रखना कि इंदिरा गांधी पहली महिला है जबकि निर्मला सीतारमन दूसरी महिला है, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अगला होगा हमारा सत्रहवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि किस वित्त मंत्री ने सरकारी संपत्ति के विनिवेश की बात पहली बार बजट भाषण में कही थी? और राइट आंसर होगा यशवंत सिन्हा के द्वारा पहली बार सरकारी संपत्ति के विनिवेश की बात पहली बार बजट भाषण में कही गई थी। अगला होगा किस वर्ष तक रेल बजट एवं आम बजट अलग अलग पेश किए जाते थे? सही उत्तर होगा वर्ष 2017 तक। वर्ष 2017 तक रेल बजट और आम बजट को कह सकते हैं एक, एक साथ नहीं बल्कि अलग अलग पेश किया जाता था। लेकिन वर्ष 2017 के बाद से जितने मतलब बजट आए हैं सभी में कह सकते हैं रेल बजट और आम बजट को कह सकते हैं एक साथ संयुक्त तौर पर कह सकते हैं पेश किया गया। तो ये आपको ध्यान रखना, राइट आंसर होगा वर्ष 2017।
हमारा अगला है उन्नीसवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि वर्ष 1950 तक बजट का मुद्रण कहाँ होता था? तो आपको ध्यान रखना है कि वर्ष 1950 तक बजट का जो मुद्रण हुआ था यह राष्ट्रपति भवन में होता था, लेकिन इसके लीक होने के बाद मुद्रण नई दिल्ली के मिंटो रोड स्थित प्रेस में होने लगा। राष्ट्रपति भवन में पहले होता था 1950 तक यहीं पर हुआ, लेकिन इसके लीक होने की संभावना को देखते हुए इसका जो मुद्रण किया जाने लगा ये नई दिल्ली स्थित मिंटो रोड स्थित प्रेस में किया जाने लगा। लेकिन यहाँ पर कुछ मॉडिफिकेशन फिर बाद में भी किया गया, जो कि अगले पॉइंट में आप देख के समझेंगे। हमारा अगला पॉइंट है कि किस वर्ष से वित्त मंत्रालय के भीतर ही सरकारी प्रेस में बजट का मुद्रण होता है। राइट आंसर होगा 1980, यानी कि 1980 से मतलब कह सकते हैं जो बजट का मुद्रण होता है ये वित्त मंत्रालय के अंदर कहते हैं सरकारी प्रेस में किया जाता है। इस चीज को ध्यान रखिए, जो मतलब कह सकते हैं बजट जो होता है तो बजट एक सरकारी गोपनीय संपत्ति है, इसे जब तक पेश नहीं किया जा सकता तब तक ये मतलब कह सकते हैं इसे गोपनीय ही रखा जाता है। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बजट का इतिहास से संबंधित 20 प्रश्न को शामिल किया गया था। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एक चीज ध्यान रखिए, अगर आपने इसके पहले पार्ट को नहीं देखा, Union Budget 2022-23 जो पारित हुआ है, जो हमने आपको निचोड़ बतलाया है, अगर आपने उसको नहीं देखा तो जल्दी से जाइए, चैनल पर वीडियो अपलोड है, आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने उसे देखा है और इसका पीडीएफ फाइल आप लोग जरूर डाउनलोड कीजिए, आपको टेलीग्राम और साथ BPSC Maker App पर भी मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको बता दूं, जो लोग बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं, खास करके बीपीएससी और सीडीपीओ जैसे, तो ऐसे एग्जाम के लिए आप हमारे ऑनलाइन टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। ये 50 प्रैक्टिस सेट का ये सीरीज चल रहा है, ये हिंदी माध्यम में उपलब्ध है और यहाँ पर आपको ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध है। BPSC Maker App पर आप रजिस्ट्रेशन करके आप यहाँ पर इस टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आपको इस कोर्स के तहत आपको मंथली, डेली और वीकली करंट अफेयर्स यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर सभी चीज़ों से अपडेट रखा जाएगा। इसके अलावा और भी कई सारे नोट्स हैं जो कि यहाँ पर आपको मिलेंगे, टॉपिक बेस्ड नोट्स हैं, bihar gk है, BPSC previous year question है, कई सारे मटेरियल यहाँ पर आपको मिलेगा जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, आप लोग इसे जरूर ज्वाइन कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।